इस वक्त चंडिगड में ग्री मंत्री अमिति शहा क्या कुछ क्या रहे हैं पहले वो अपने दरशे को कुछ सुना देता भी बढ़ानी पड़ती हैं इस सभी को ध्यान में रखते हुए इस छेत्र के लिए आज जो योजना का उद्गातन हुआ है 24 गंटा पानी आप सभी को उपलब्द होगा मोबाई में आज से बेहनों को एलाम लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी जब भी आपको काम हो नल चालू कर दीजेगा पानी उपलब्द होगा कोई टेंकर नहीं होगा पहला मदला हो या चोथा मदला जरूरी प्रेसर के साथ मनी माजरा के पूरे छेत्र में एक लाख लोगों को पानी मिलने की आज से शुरूआत हो रही है लगबग 75 करोड इसके पीछे खर्च हुआ है एक लाग से ज़्यादा आबादी को इसका फाइदा में भूलेगा और 855 एकड में फैली हुई ये वस्ती आबादी 22 किलो मिटर नई पाइपलाइन से अब 24 गंटा पानी की उपलब्दता होगी जब पानी 24 गंटा देना होता है तो सभावी के अंदरगाउं डिजर्वर बनाए पड़ते हैं यहाँ पर दो विसाल डिजर्वर बनाकर 24 गंटे की उपलब्दता सूनिस्चीत कर दिये हैं और स्मार्ट मिटर लगाने से लिकेज का खर्च भी अब आप पर नहीं आएगा घर में भी लिकेज है तो तूरंत आइडेंटिफाई हो जाएगा और VFD पंप्स लगा कर भी इसको प्रेसर ढंग से आए इस सारी वियोस्ताओं को किया है भाई और मैंनों जब मोदी जी 2014 में प्रधान मंत्री बने तब से ही इन्होंने स्मार्ट सिटी योधना को लागू करकर हमारे सहरों को इसका जीवन स्तर को उठाने का प्रयास किया और सबसे पहली सहरों की जो सूची गोसित की गई उसमें हमारा चंदीगर था और अब तक भारत सरकार चंदीगर में एक हजार करोड से ज़्यादा केवल स्मार्ट सिटी प्रोजेक के तहट खर्च करें है और केवल सहर नहीं जल जीवन मिशन के तहट पूरे देश के स्वच्च पानी हर नागरिक को उपलब्द हो हर घर के अंदर नल से जल पहुँचे इसका प्रबंद हो इसके लिए एक योदना मोदी जी अपनी दूसरी टम में लेकर आए और आज मैं कह सकता हूँ पंदरा करोड घरों में साथ साल के कम अंतर में पंदरा करोड घरों में पानी पहुचाने का काम पूरा हो गया है देश के 74,74 परसंट घरों में पीने का पानी स्वच उपलब्द हो गया है और आखड़े देखें ये नल से जल योधना जल जीवन मिशन योधना सुरू होने के बाद डाइरिया सबंदीत मृत्यों में देश में तीन लाग की कमी आई प्राइरिया सुरू हो गया है